देश और परदेश के मौजूदा सूरत हाल को देखते हुए जिरा परशाशन काफी कुछ सतर्ख हो गया है और उसने अपने जिले में सान्ति बेवस्ता बनाये रखने के लिए सारी कारवाईयां और इंतिजामात सुरू कर दिये है आज देर रात जिरा अधिकारी संभू कुमार पुलिस अधिक्षर टाक्टर गौरो ग्रोवर और दूसरे अधिकारियों द्वारा रास्त गस्त करते हुए घंटा गर्च चौराहे पर सहर और जिले के विसेश अधिकारियों के साथ बैठ कर विशार बिम्र्च दिया और या एक्ट के समंदित जो घ्रामक जानकारियां फिलाई जा रही है उस बारे में भी बताया गया है सोशल मीडिया सेल हमारा एक्टेव है 24 घंटे में लगातार रज़र रखे हुए है कोई बी ऐसा व्यक्ति या व्यक्तियों का समुदाए या समू यदि कोई ऐसी हरकत करता क्योंकि जन्पद में धारा 144 लागू है चार से जादा व्यक्ति यदि कठा होके किसी परकार का नारे बाजी धर्ना प्रदर्शन करेंगे तो उनके ऊपर सक्तकारवाई की जाएगी हमारे सिटी मैजेस्ट्रेट सियो साव बाकी सभी अधिकारियों के समन्द में पूरे सक् प्रदेश के वर्षन में जन्पद बहराईच के सभी नागरेकों ने शांती का एक पएगाम पूरे प्रदेश को दिया है शांती वस्ता कायम रही है चाहे वो किसी प्रकार के आयोजन रहे हो इसी प्रकार से present conditions में भी हमें पूर्ण आशा है कि बहराईच में शांती व्या ये चत्याबनी भी है उन्लोगों के लिए जिनके द्वारा छुप करके ऐसी planning की जा रही है हमारे द्वारा के लिए प्रॉपर उसकी पर्मेशन लेना जरूरी है बिना पर्मेशन के कोई भी ऐसा आयोजन धार्मिक राजनैतिक या कोई भी ऐसा अगर किया जाता है तो उसको प्रकारवाई की जाएगी सोशल मीडिया के उपर विशेश रूप से हमारे दौरा ऐसे ग्रूप्स और ऐसे व्यक्तियों को चिनित किया जा रहा है जिनके दोरा ब्रामक सुचनाएं कोई अधिनियम के बारे में या जो पार्लिमेंट ने पास किया है उसके बारे में फैलाई जा रही है ऐसी सुचना उपर भी ध्यान रखा जा रहा है ऐसे व्यक्तियों के ऊपर ग्रूप एड्मिन्स के ऊपर और ऐसे ग्रूप के ऊपर भी हमारे दौरसक्त कारवाई की जाएगी मैं सभी को अमन चैन बनाई रखने के लिए शांती वस्ता काईम रखने के लिए जैसा कि सहयोग बहराईच के प्रसाशन को उन्होंने विगत महिनों में दिया है आने वाले दिनों में ये देंगे इस चीज की हमें पूर्ण आशा है अभी घंटागर चोग पर आधी रात में आपने नगर्षेत्र के सबीथानाद दिच्वेस्तों के साथ मीटिंग किया क्या निर्देश दिये गए हैं नगर्ष शासन के सभी अधिकारियों तक ग्राउंड लेवल तक वो दिशा निर्देश पहुंचें और किसी भी परिष्टिती में हम लोगों दोरा क्या कारवाई की जानी है और क्या उसमें एक्षन लिया जाना है उस बारे में भी बिल्कुल क्लियर ली बता दिया गया है किसी भी हाल में अराजक्ता को बरदाश नहीं किया जाएगा लॉर्ड और्डर को बिगाड़ने करें यदि कोई भी किसी प्रकार की गतिवेदी करेंगा तो उसके उपर सक्कारवाई की जाएगी